समाटर के बढ़ते हुए दाम कई दिनों से खवरों में हैं और अब और भी सबजियां महंगाई का जटका दे सकती हैं। देश के कई राज्यों में आम से लेकर खास सबजियों के दाम बेतहाशा महंगे हो चुके हैं। और हम जनता को समझ रहीं आ रहा किस महंगाई के करंट को कैसे जहला जाए। कई राज्यों में रुजाना वाले सबजियां भी इतनी जादा दामों पर मिल रही है कि लोगों के लिए खाना बनाना एक समस्या हो गया है कि बनाए तो कौन सी सबजी जो बजट को ना बिगाड़े। ज्यादा है में दो हजार रुप्या है बाक्स कितना हो था थीस की रेट का साथ हजार रुप्या हो गया। तमाटर के दाम बढ़ गए सब सबजी अमेंगे क्या बनाना क्या नहीं बनाना वही घर में होए। भी फूल को भी खरीदे 60 रुपीज और बीन्स और कैरेट 50 रुपीज थोड़ा-थोड़ा खरीद के एजिस कर रहे अग। झास का रेट का बढ़ गया है, और कि घर का रेट शामान का पूरा बढ़ गया नगी। सब्सक्राइब फासल丨हीं आरी आंगे, परेदावार नहीं हो रही। सब्जी के दामिस्ट में बिलकुल चरम आजमान पर है तामाटर देश्व सो रुपए किलो मिला है धनिया तीन सो रुपए किलो है आम जन जीवन बड़ा अस्त है कैसे जीए आदमी सब्जी खाए कि क्या करे कुछ समन में नहीं आ रहा है बाकी हरी सब्जियां सब ठीक है दे आगे भी देखते हैं क्या है क्या नहीं आमधनी में आमधनी बड़े कि तो टमाटर मद्ध हो गा जब बढ़ी ने बजे तो बता रहें बाल आई हुई है तंतर मतर तो आसमान चुुरा है तामाटर हो गया प्याज हो गया अलू अपका हो गया लोकी हो का लोकी मिला है 40 पर दिख्ता तो होगी एक किसान घर का लड़का अगर कोई सब्सक्राइब रहा है तो खालना बहुत मुस्किल हो गया है अब जादा मुस्किल हो गया पेट्रोल से जादा दामब का टमाटर को हो गया पेट्रोल के बराबर अब इसको क्या बुलिएगा पेट्रोल जादा सस्ता हो गया मेरे ख्याल से टमाटर से टमाटर वह मंगा हो गया दिया